क्या आप भी 2024 में डिजिटल मार्केटिंग का इंटर्व्यू क्रैक करना चाहते हैं क्या आप चाहते हैं कि किसी MNC कॉर्परेट में आप भी ऐस डिजिटल मार्केटर काम करें और अच्छा खासा आपको सेलरी पैकेज मिले दोस्तों मेहचेश गुपता फाउंडर मार्केट कि इंटर्व्यू अगर आपको डिजिटल मारकेटर के इंटर्व्यू भी लेते हैं तो सारा एक्सपीरियंस पूछे जाते हैं उनके क्या सवाल है जवाब है आज आपको यहाँ पर मिलने वाला है दस छान्ट के हमने निकाले हैं उनके आंसर जो आपको हेल्प करेंगे डि मिनटे पिस वीडियो का मिस्मत कीज़ेगा अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग में जॉब चाहिए इंटर्वεις क्रैक करना है तो यह है वो वीडियो जो आपको हो घो करेगा तो शुड़ात करते हैं सबसे पहले क्वेशन से जब हम डिजीटल मार्कीटिंग इंटर्वीयु दने जाते तो एक सवाल तो सबस्यादा कॉमन कि भाई डिजीटल मार्किटिंग क्या है यादि चाहिक कीजिए ब्रीफ में το यह पूछा ही जाता है क्योंकि जब इंटर्वी इस फील्ड का देरियों से बारे में नहीं पूछेंगे क्या जानते हुआ है डिजिटल मार्केटिंग एक तरीका है इंटरनेट पे अपने प्रोड़क्ट सर्विसेज ब्रैंड को मार्केट करने का इसके अंदर अलग-अलग क्योंकिकेशन मैघर्ड यूज करे जाते हैं आज की डेट में डिजिटल मार्केटिंग में प्रोफेशनल दोनौह ही जगा इंपर特ंट है Because digital marketing के through आप easily communicate कर सकते हो, अपनी बात audience तक पहुँचा सकते हो तो digital marketing is a way to communicate with people दूसरा सवार, क्यों digital marketing जादा तेजी से grow हो रहा है as compared to offline marketing ये traditional marketing का जो तरीका है दोस्तो, traditional marketing में दो तरीका आते हैं एक ATL और एक BTL ATL above the line ठीक है जिसके अंदर बड़ा मीडिया आता है TV, रेडियो, आउट्डोर मीडिया ठीक है and BTL below the line जिसके अंदर लाइक नुकर नाटा, काटो रिक्षा है, लीफ्लेट डिस्टिबूशन इस तरीके के local activities आते हैं बड़ यह सब traditional marketing के अंदर आता है और अब आगया है digital marketing का जमाना तो digital marketing क्यों जाधा अपनाया जा रहा है सबसे पहला कि यह हर individual, हर इंसान, हर business के reach में है economical है, affordable है, transparency जादा है, better analytics हमारे हिसाब से हम budgets, analytics, data, optimization, strategies, requirement और industry के हिसाब से platform बहुत कुछ इसके अंदर हमारे control में है जिसको हम अपनी जरूरतों के हिसाब से manage कर सकते हैं या use कर सकते हैं, जो कि offline traditional media में पहले possible नहीं था तीसरा सवाल, what are some of the popular digital marketing tools? अब digital marketing के दुनिया में अगर आप हो और digital marketing के platforms की knowledge रखते हो, तो obviously उनके tools के वारे में आपको पता होना चाहिए तो अगर हम गूगल की बात करें तो जैसे कि गूगल keyword planner है, गूगल analytics है, गूगल tag manager है, उसके अलावा गूगल के अंदर, गूगल से ही related अगर हम बात करें तो href हो गया, सेम्रस हो गया, यह SEO और paid advertisement दोनों के अंदर help करते हैं, तो search engines के लिए अलग tools है, ठीक है, social media के लिए अलग tools है, email marketing के लिए अलग tools है, ठीक है, तो हर एक particular activity platform के लिए नए-ने tools है, business automation के लिए tools है, sales automation के लिए tools है, like hub spot हो गया, ठीक है, कई सारे tools है, जिनका हम use करके अपनी productivity increase कर सकते हैं, manpower बचा सकते हैं, साथ के साथ smartly competitive analysis कर सकते हैं, market analysis कर सकते हैं, जिसकी वरा से हम अपने competitor से आगे रह सकते हैं, और tools की मदद से पैसा खर्च नहीं होता, पैसा बचता है अगर आपको tools का efficient use करना आता है, और सही tool अगर आपको choose करना आता है, फोर्थ question है दोस्तों, what are the different kinds of bidding available in Google Ads, bidding strategies जो है, वो Google Ads, Facebook Ads, LinkedIn, किसी भी ads run करते हैं, सबसे बहले हम से क्या पूछता है, कि आप यह एड क्यों सना चाहिए, तो objective, goal क्या आपका चलाने का, तो हम choose करते हैं, search चलाना है, या हमें display ads, sorry, हम यह decide करते हैं कि lead generation, traffic ads, चलाना है, ठीक है, या हमको वहाँ पर brand awareness के लिए चलाना है, किस purpose के लिए ads चलाना है, उसके बाद हम decide करते हैं कि search ads चलाना है, video ads चलाना है, display ads चलाना है, discovery ads चलाना है, shopping ads चलाना है, क्या चलाना है, इंप्रेशन वाला चला रहा हूं तो कौन सी करनी है, अगर मैं वहाँ पर search ads चला रहा हूं तो कौन सा करना है, website traffic ads चला रहा हूं, तो अगर सही bidding strategy, सही campaign type के संग आपने नहीं यूज करी, तो जो Google है, या कोई भी ad campaign है, वो आपको वो result नहीं देगा, जो आप expect कर रहे हो, because ad चलाने का मतलब है, उसकी सारी settings और सारे features का सही यूज करना, bidding strategy ये बताती है, कि आप ये जो ad campaign चला रहे हो, ठीक है, उसमें आप क्या focus कर रहे हो, cost per click के ज़्यादर क्लिक आए, आप click के हिसाब से पैसा पे करोगे, या इसके अंदर आप decide करो, मैं cost per view के हिसाब से पे करूँगा, per view के हिसाब से, या मैं cost per impressions के हिसाब से या मैं video viewed हुआ, उसके हिसाब से करूँगा, या app download हुआ, उसके हिसाब से करूँगा, तो ऐसे अलग-अलग bidding strategies होती है, जो आपको अपने campaign type के हिसाब से, आपको जो goal है, उसके हिसाब से, आपको करनी पड़ती है, select तभी आपको best results मिलते हैं, because campaign की performance किसी एक particular factor पर depend नहीं ह available in Google Ads, दोस्तों जब हम Google Ads की बात करते हैं, especially जब हम PPC की बात करते हैं, पेपर क्लिक, जिसको text ads, search ads भी बोला जाता है, तो वहाँ पर keyword match types की बात होती है, ठीक है, क्योंकि आप ऐसा नहीं है कि आप कोई भी keyword research करके हम आपर place कर दोगे, इन keyword पर मेरा ad चल जाए, क्योंकि उन broad match, phrase match, and exact match, broad match क्या है, कि अगर कोई keyword है, like digital marketing agency in Delhi, अगर आपने ये broad match में रखा, तो अगर कोई डालता है digital marketing job, तो भी आपका सर्च में आ सकता है, कोई बोड़ का shop in Delhi डालता है, तो भी आ सकता है, क्योंकि वो हर एक word को अलग keyword समझता है, और उसमें अगर matching आई, तो आपका ad में show हो सकता है, यहाँ पर irrelevant searches में आपके ad आना, irrelevant clicks आना, इन सम्में पैसा drain हो सकता है, तो broad match, अगर बहुत ही बड़ी आपकी budgeting है, ad spend है, तो आप कर सकते हो, नहीं तो वो recommendable नहीं है, बात करते हैं, phrase match की, यह जादा आपको better allow करता है, कि जैसे मैं डालता हूँ, digital marketing agency, और उ phrase match रखता हो, तो digital marketing agency, वो पूरे कोई keyword मानेगा, अगर उसके पहले कुछ लगाते है, like, best digital marketing agency, तो भी आपका search में आ सकता है, best digital marketing agency in Delhi, in गुरगाओ, in नौईडा, तो phrase match के अंदर, बीच का वो phrase same लेगा, आगे और पीछे change हो सकता है, उसमें अगर वो keyword आ रहा है, तो आपक necessary searches में बचने के लिए, हम negative keywords का use करते हैं, ये सब कीज़ा practically भी सीख सकते हो, हमारे तुरू, मगर अभी हम आपको उसका overview दे रहे, साथ के साथ, exact match, exact match क्या होता है, कि अगर कोई डाले, digital marketing agency in Delhi, ये पूरा का पूरा, जब कोई डाले, तभी मेरा ad show हो, searches में आए, उसको exact match कहत हैं, तो यहां पर आपको बहुत दिमाग लगाना पड़ता है, बहुत समझ के decision लेना पड़ता है, क्योंकि यही decide करता है, कि आपके ads, किन keywords पे कब, किसको कहा show होंगे, किस तरीके के clicks आएंगे, और क्या response आएगा, sixth question की तरफ बढ़ते हैं, दोस्तों, आप से पूछा जा स इंट्रीव के लिए आता है, तो marketing क्या है, sales क्या है, direct marketing क्या है, branding क्या है, advertising क्या है, promotions क्या है, PR क्या है, ठीक है, publicity क्या है, दोस्तों, यह सब terms जो है, marketing के अंदर ही आती है, अब हमें यह सब पता तो होता है, but exactly clarity नहीं होती, तो हम सब terms के बारे में तो अभी बात नहीं कर रह है, कि वो company के revenue के ऊपर, उसमें काम करा जाता है, कि company का revenue बढ़ाना है, इसके अंदर हम direct, जो top line, मतलब जैसे, जो भी management है, या ठीक है, जो भी direct digital marketing का department handle कर रहा है, तो direct marketing के through company के revenue को बढ़ाने पर focus रखते हैं, और इसमें generally हम क्या focus कर सबते हैं, क्या engagement, response, साथ के साथ, lead generation, conversion, sales, यह major KPIs होते हैं, जो बताते हैं, कि हमें क्या results आ रहे हैं, जिनसे measure कर सकते हैं, अब जहां पर हम branding की बात करते हैं, तो दोस्तों, brand marketing allows you to connect with your audience, तीक है, on a much deeper level, branding को अगर एक शब्द में define करना है, तो basically it is reputation, और reputation कभी भी एक दिन में नहीं बनती, यह long term process होता है, तो हर एक company को अगर brand बनना है, brand value create करनी है, तो उसको, इसके brand marketing के उपर focus करना पड़ेगा, जो उसको initial level पे तो कोई results लाके नहीं देगी, कि बहुत sales आ गई, या बहुत जादा उनको revenue आ गया, leads आ गई, मगर long term के अंदर, यह बहुत ही important है, ताकि एक loyal customer base बन पाए, market में उस brand की एक value बन पाए, तो यह बहुत urgent तो नहीं है, बहुत critical है, अगर आप अपनी company को brand बनता हो, long term में देखना चाहते हो, साथ के साथ, जब हम brand marketing की बात करते हैं, तो उसका focus होता है, उसके KPIs होते हैं, जिसे पता लगेगा कि हाँ, हम achieve कर रहे हैं, जो हम करना चाहते हैं, तो brand awareness, recognition and engagement, ठीक है, यह KPIs है, जो हम brand marketing जब करते हैं, brand awareness करते हैं, इसके उपर हम focus कर सकते हैं, इनको evaluate कर सकते हैं, 7th question के बारे हम बात करते हैं, दोस्तो, कि मतलब अगर हम कुछ disadvantages, digital marketing के बताने हो, कि digital marketing के यह मतलब disadvantages हैं, यहां पर दिक्कत देती है, digital marketing, तो वो यह है, कुछ, जैसे कि time consuming है, लोग सोसते हैं कि दो घंटे में एक Google का एड बन जाता है, Facebook का बन जाता है, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत, क्योंकि ad बनाने में time नहीं लगता, उस ad को बनाने के लिए, जो research, analysis resources, material चाहिए होता है, उसमें time लगता है, तो time consuming process तो है, ठीक है, साथ के साथ competition इतना ज्यादा हाई होता जा रहे है, यहां पर अब companies नहीं है, यहां पर individual level पे, freelancing level पे, agency level पे, हर जगा पे competition बनता जा रहा है, ठीक है, तो यह बहुत competitive industry होती जा रही है, इसी वरा से bidding हाई होत जारी है, जो पहले नहीं हुआ करते हैं, साथ के साथ दोस्तों, यहां पर क्योंकि एक online तरीका है, तो यहां पर complaints, feedback, reviews, testimonials, कई बारी लोग सही भी होते हैं, फिर भी गलत reviews डाल दी जाते हैं, complaints डाल दी जाते हैं, गलत testimonials डाल दी जाते हैं, जिसका impact होंगे, काम के उपर प पड़ सकते हैं, 8th question है, what KPIs do you use in social media marketing reporting, को जब आप social media marketing करते हो, उसकी reporting करते हो, तो can key performance indicators का आप use करते हो, तो obviously जो key, इसको KPIs को बोलते हैं, key performance indicators, जिनसे पता लगता है कि हम जो भी activities कर रहे हैं, जो भी campaign चला रहे हैं, उनसे में क्या results आ रहे हैं, उनको measure करके तो में पता ल is like, following, followers कितने बढ़ रहे हैं, कितने likes आ रहे हैं, कितने likes के आ रहे हैं, कितने रुपे के आ रहा है, followers कितने, तीजिव से गुरो रहे हैं, traffic conversations, traffic आप सेल्स भी कह सकते हो लीड जनरेशन भी कह सकते हो कई सारे की परफॉर्मिस इंडिकेटर सोते हैं अब डिपेंड करता है कि हम कौन से चला रहे हैं कौन सी मार्केटिंग एक्टिविटीज कर रहे हैं उसमें हम कौन से को मेजर कर रहे हैं तो दोस्तों डिजिटल मार्केट यह सब जो हमने डिसकस कर पूछा जाता है अब हम कुछ और भी जानते हैं और क्या पूछा जा सकता है दोस्तों क्वेशन सब्सक्राइब कर सकते हैं अब तीनी फैक्टर सोते हैं एक होता है जोग्रेफिकल सेग्मेंटेशन कि अगर हम कोई सब्सक्राइब करना जाते हैं तो किस अगर हम कंडिशन की बात करें दूसरा आता है डेमोग्रेफिक सेग्मेंटेशन तो यहां पर हम सेग्मेंट कर सकते हैं और बेसिकली लास्ट बट नॉर्ड लीस्ट बेहिर्वियल सेग्मेंटेशन यहां पर ओडियंस का बिहेवियर क्या है उनके डिसीजन मेकिंग पैटरंस क्या है यहां पर कौन पर्चेश ज्यादा करता है कौन ऑनलाइन ज्याद एक्टिविटी करता है कौन किस चीज़ में इंट्रस्टेड है उसके इंट्रस्ट हो गए तो उनकी जो प्रिवेस एक्टिविटीज हैं उनकी जो इन मार्केट एक्टिविटीज हैं इन दुनों कि सी में इंट्रस्टिट हैं ऐसे कई सारे फेक्टर्स होते हैं जो जो ग्रेफिकल डेमोग्रेफिक और सब्सक्राइब कर सकते हैं यह सबसे जादा पूछा जाता है और इनी की जल्दी जॉब मिलते हैं जो जो हमारा 10 वह कि कैसे हम करेंगे किसी भी चैनल अगर हम फेस्बुक पर मार्केटिंग कर रहे हैं किसी और प्लैटफॉर्म पर कर रहे हैं तो क्या हमारी जो इन्वेस्ट्मेंट पर रिटन आ रहा है ठीक है अरोई हर किसी को चाहिए तो उसका फर्मॉला क्या है अगर आप इन्टू हंड्रड तो आपको निकल आएगा आरोई तो दोस्तों यह दस क्वेशन थे जो सबसे जादा पूछे जाने वाले सवालों में से एक हैं तो उमीद करता हूं इनके जबाव आपको समझ में आए होंगे और जादा अगर आपको डिशन मार्केटिंग में और जानन लिमिटेड बैचेज लेकर आया है हाई ब्रेड लाइव डिजिटल एडवांस कोर्सेज जिसके अंदर आर्टिफिशल इंटेलिजेंस प्रॉंप्ट इंजिरिंग के मॉड्यूल्स रखे गए हैं ऑनलाइन सब कुछ है लाइव डाउट सेशन हर क्लास के अंदर हैं दोस्त स्क्रिप्शन में भी नंबर और एंक्वारी फॉर्म दे रखा है आप कॉंट्रेट्ट करें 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 करें